हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, लूसेंट की पार्ट थर्ड की वीडियो में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आप लोग पार्ट वन एंड पार्ट टू की वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट में लूसेंट की निचोड़ वाली सेक्शन में आप लोग उन सारी वीडियोस को देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की जैसे RRB NTPC, RRB group D की प्रिपरेशन, वन डे एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। फ्रेंड्स, जितने भी मैं क्वेश्चंस करवा रहा हूँ टॉपिक वाइज करवा रहा हूँ। पहले पार्ट में मैंने सिंधु सभ्यता के बारे में डिस्कस किया था एंड पार्ट टू में वैदिक एज के बारे में डिस्कस किया था, जो कि पार्ट थ्री में आज हम लोग जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। इस वीडियो में टोटल टेन क्वेश्चंस होंगे, सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे। अगर आप लोग पहले से प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोग टेस्ट वाइज देते चलिए, जिसका भी आंसर आप लोगों को पता हो तो कमेंट बॉक्स में मुझसे पहले आप लोग देते चलिए। चलिए क्वेश्चंस को देखते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन ये है, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है, ठीक है, यानी कि जो त्रिपिटक ग्रंथ है ये किस धर्म का है, ठीक है, जैनों का, बौद्धों का, सिखों का, हिंदुओं को। आपको बताना है त्रिपिटक जो ग्रंथ है वो किस धर्म का है, ठीक है। फटाफट आप लोग मुझसे पहले आंसर इसका बता दिया करें। तो देखिए, जो त्रिपिटक ग्रंथ है वो है बौद्धों का, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन ये है, बुद्ध ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था, ठीक है, जो गौतम बुद्ध थे वो किस स्थान पर महापरिनिर्वाण प्राप्त किए थे, यानी कि मृत्यु उनकी कहाँ पे हुई थी? कुशीनगर में, कपिलवस्तु में, पावापुरी में, कुंडग्राम में। तो जहां भी, भी इनकी मृत्यु हुई थी आप लोग उस स्थल का नाम बताएं। तो देखिए, इनका जो महापरिनिर्वाण हुआ था वो हुआ था कुशीनगर में, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई थी, ठीक है, संस्कृत भाषा में, पाली भाषा में, प्राकृत भाषा में, अर्धमागधी भाषा में। तो जिस भी भाषा में पिटकों की रचना की गई थी आप लोग उस भाषा का नाम कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए। तो देखिए, जो बौद्ध धर्म की पिटकों की रचना की गई थी पाली भाषा में की गई थी, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन ये है, महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था, ठीक है, आपको बताना है महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था, शाक्य गोत्र में या जंत्रिक गोत्र में या सल्लास गोत्र में या लिच्छवी गोत्र में। तो जो भी आंसर हो आप लोग फटाफट टाइप करके इसका आंसर बताएं। तो देखिए, महावीर स्वामी का जन्म हुआ था जंत्रिक गोत्र में, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। क्वेश्चन ये है, गौतम बुद्ध का जन्म स्थल है, ठीक है, आपको बताना है गौतम बुद्ध का जन्म स्थल कहाँ पे है, इनका जन्म कहाँ हुआ है, कुशीनगर में या सारनाथ में या बोधगया में। एक ऑप्शन आप लोगों को मैं और दे रहा हूँ, ऑप्शन डी यहाँ पे लुम्बिनी।
इनमें से आपको बताना है कि गौतम बुद्ध जी का जन्म कहाँ पे हुआ था। तो देखिए गौतम बुद्ध जी का जन्म हुआ था लुम्बिनी में, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन ये है महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी, ठीक है। महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? श्रवण बेलगोला, लुम्बिनी, कुल गुमले, पावापुरी में, ठीक है। तो जहां भी महावीर की मृत्यु हुई थी आप लोग उस ऑप्शन को, उस स्थल को कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताएं। तो देखिए महावीर जो स्वामी थे उनकी मृत्यु हुई थी पावापुरी में, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, जैनियों के पहले तीर्थंकर कौन थे, ठीक है। यानी कि जैन धर्म में टोटल 24 तीर्थंकर थे, उनमें से सबसे पहले कौन थे? पार्श्वनाथ या अजीतनाथ या ऋषभदेव या इनमें से कोई नहीं। फटाफट जो भी जैन धर्म के पहले तीर्थंकर थे उनका नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए जैन धर्म के पहले तीर्थंकर थे ऋषभदेव, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे। क्वेश्चन ये है, बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे, ठीक है। बिंबिसार के शासनकाल में या अशोक के शासनकाल में या बिंदुसार के शासनकाल में या अकबर के शासनकाल में। तो जिसके भी शासनकाल में बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म के दोनों उपदेश दिए गए थे उनका नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म के दोनों दो उपदेश दिए गए थे, वो दिए गए थे बिंबिसार के शासनकाल में, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे। क्वेश्चन ये है, जातक किसका ग्रंथ है, ठीक है। जातक आपको बताना किसका ग्रंथ है, वैष्णव या जैन का या बौद्ध का या शैव का। तो जिसका भी है आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर टाइप करके बताएं। तो देखिए जातक जो है वो है बौद्ध धर्म का ग्रंथ है, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आपका लास्ट वीडियो का क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी, ठीक है। गौतम बुद्ध जी को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? वाराणसी में, सारनाथ में, कुशीनगर में। एक ऑप्शन मैं आपको और टाइप करके बता रहा हूँ, ऑप्शन डी है आपका, यहाँ पे आप लोग बोध गया। तो जहाँ भी, भी इनकी ज्ञान की प्राप्ति हुई थी उस स्थल का नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो देखिए गौतम बुद्ध जी को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी बोध गया में, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अब यहाँ पे जैसे ऑप्शन में सारनाथ है आपका, तो सारनाथ के बारे में बताता हूँ कि गौतम बुद्ध जी का इनसे क्या संबंध है। तो देखिए गौतम बुद्ध जी सबसे पहले जो उपदेश दिए थे, ठीक है, सारनाथ में दिए थे, ये क्वेश्चंस बनता है। एक क्वेश्चंस इनसे और इम्पोर्टेंट बनता है कि गौतम बुद्ध जी सबसे ज़्यादा उपदेश किस स्थान पर दिए थे। तो सबसे ज़्यादा उपदेश ये दिए थे श्रावस्ती में, ठीक है, श्रावस्ती में क्यों दिए थे? क्योंकि जब ये उपदेश दे रहे थे तो वहाँ पे वर्षा रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी, तो इसी के कारण इनका जो उपदेश था वहाँ पे ज़्यादा हो गया था। ठीक, तो ये तीन फैक्ट आपको याद रखने हैं कि गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी और सबसे पहले ज्ञान की सॉरी उपदेश कहाँ पे दिए थे, तो सारनाथ में दिए थे, और सबसे ज़्यादा उपदेश कहाँ पे दिए थे, तो श्रावस्ती में देना है। अब मैं आप लोगों से लास्ट वीडियो का क्वेश्चन पूछता हूँ, उसका जवाब आप लोगों को कॉमेंट बॉक्स में देना है। ये रहा क्वेश्चन आप लोगों का, इसका जवाब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। चलिए इसको रीड करते हैं। क्वेश्चंस ये है, महावीर स्वामी का जन्म स्थल कहाँ हुआ था? ठीक है, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडग्राम में या पाटलिपुत्र में या मगध में या वैशाली में? तो जहाँ भी महावीर स्वामी का जन्म हुआ था उस स्थान का नाम आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है फ्रेंड्स। तो अपना स्कोर एंड अपना नाम कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आप लोगों का जितना भी टेन क्वेश्चंस में राइट हुआ हो questions, please please comment box में जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, चैनल को हमारे अभी तक सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching. इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। डेली आपको नौ बजे सुबह टेस्ट की टॉपिक वाइज वीडियोस आपको डेली मिलती रहेगी।